ना इधर ना उधर, सीधे मुद्दे पर नजर। तो क्या है आज की खबर, आप देखना शुरू कर चुके हैं News18 आपके पुनीत के साथ। तो एक तरफ तो पूरा देश आजादी का जश्न मनाने की तैयारी कर रहा है, देश भर में रैलियां निकाली जा रही हैं, यात्राएं भी चल रही हैं और हर घर तिरंगा अभियान को लेकर लोगों में जोश अपने पूरे चरम पर है। लेकिन दूसरी तरफ हमारे सेना के जवान पूरी मुस्तैदी के साथ सीमा की सुरक्षा में तैनात हैं ताकि जश्न ए आज़ादी में कोई खलल ना पड़ पाए। लेकिन इसके बावजूद भी पड़ोसी मुल्क पाकिस्तान से दहशतगर्दी का खेल खेलने की खूब कोशिश हो रही है। आज भी ऐसी ही खबर सामने आई जम्मू कश्मीर के डोडा जिले से, जहां पर हमारे जवानों और आतंकवादियों के बीच में जबरदस्त मुठभेड़ यानी कि एनकाउंटर छिड़ा और इस एनकाउंटर में आतंकवादियों का सामना करते हुए आर्मी के एक कैप्टन शहीद हो गए। हालांकि जानकारी जो मिल रही है उसके मुताबिक हमारे जाबाज जवानों ने चार आतंकवादियों को भी जहन्नुम में भेजने का काम किया है। जो जानकारी निकलकर आई है उसके मुताबिक अब भी वहां पर आतंकवादी छिपे हुए हैं। इनकी संख्या कितनी है यह तो पता नहीं चल पाया, लेकिन यहां पर जंगल में नदी के पास से छिपकर फायरिंग की खबर सामने आ रही थी। दरअसल जम्मू कश्मीर के डोडा में राइफल और कुछ बैग मिला, जिसके बाद भारतीय सेना ने एंटी टेरर ऑपरेशन शुरू किया। सेना को यहां से अमेरिकी एम फोर राइफल, तीन बैग में विस्फोटक मिला और इसके बाद सेना के जवानों ने यहां पर सर्चिंग को और तेज कर दिया। जानकारी जो आई उसमें यह बताया गया कि असार फॉरेस्ट एरिया में यह एनकाउंटर हुआ। सेना की तरफ से राष्ट्रीय राइफल्स के Captain Deepak Singh इस एनकाउंटर में टीम को लीड कर रहे थे, लेकिन इस एनकाउंटर में Captain Deepak Singh ने अपना देश के लिए सर्वोच्च बलिदान दिया और वे शहीद हो गए। बताएं कि शहीद captain Deepak Singh counter agency 48 राष्ट्रीय राइफल्स में सिग्नल अधिकारी के पद पर तैनात थे और वे क्विक रिएक्शन टीम यानी कि क्यूआरटी को लीड कर रहे थे। यही क्यूआरटी डोडा के असर में छिपे आतंकियों की तलाश में जुटी थी, लेकिन इसी दौरान आतंकियों से उनकी मुठभेड़ हुई और इसी एनकाउंटर में वे देश के लिए शहीद हो गए। दरअसल Captain Deepak Singh को युवा सेना सर्च ऑपरेशन में कंपनी का नेतृत्व करने के लिए फील्ड मेजर बनाया गया था और उन्होंने अपनी कंपनी का आगे से नेतृत्व करते हुए युद्ध क्षेत्र में शहीद होने से पहले एक आतंकी को भी ढेर किया। बताया गया कि वे हॉकी के भी अच्छे खिलाड़ी थे। इधर सरकार जम्मू कश्मीर में लगातार हो रहे आतंकी घटनाओं के साथ ही स्वतंत्रता दिवस को लेकर पहले से अलर्ट पर है। खासतौर पर सरहदी इलाकों में सुरक्षा बल के जवान हाई अलर्ट पर हैं। अगर जम्मू की बात करें तो यहां पर करीब तीन हजार के साथ ही जवानों के साथ ही दो हजार के आसपास बीएसएफ के जवानों की तैनाती की गई है। आतंकवाद से निपटने के लिए असम राइफल के जवान भी यहां पर तैनात किए गए हैं।
खुफिया एजेंसियां भी लगातार हर मूवमेंट पर अपनी पैनी नजर बनाए हुए हैं। वहीं इस एनकाउंटर के बाद सरकार ने भी आनन फानन में मीटिंग बुलाई। रक्षा मंत्री rajnath singh ने इसे लेकर बैठक बुलाई और इसमें NSA Ajit Doval, army chief general Upendra Dwivedi और सुरक्षा एजेंसियों के प्रमुख शामिल रहे, तीनों सेनाओं के प्रमुख। माना जा रहा है कि मीटिंग में इसका मकसद जम्मू कश्मीर में हो रहे आतंकी हमलों से निपटने के तरीकों को ढूंढना रहा, यानी कि इस पर रोक कैसे लगाई जाए, वो कौन से कदम उठाए जा सकते हैं जिससे कि आतंकवादियों को मुंहतोड़ जवाब देकर इलाके में शांति बनाई जाए। पाकिस्तान की तरफ से जो आतंकवादी वहां पर स्थिति को बिगाड़ने की प्लानिंग बनाए बैठे हैं, उन पर कैसे कड़ा एक्शन लिया जाए। बात दरअसल यह है कि जम्मू कश्मीर में विधानसभा के चुनाव सरकार को कराने हैं और आतंकवादियों की यह कोशिश है कि यहां पर जो शांति बनी हुई है उसे कैसे भी करके भंग कर दें। इसीलिए यहां से ऐसी खबरें लगातार सामने आ रही हैं, क्योंकि देखा जाए तो 23 दिन में यह doda में दूसरा हमला है। इससे पहले 15 जुलाई की रात 9 बजे डेसा फॉरेस्ट एरिया में भी आतंकियों के साथ आर्मी की मुठभेड़ हुई थी। इस एनकाउंटर में सेना के कैप्टन समेत 4 जवान शहीद हो गए थे और एक पुलिसकर्मी की भी मौत हुई थी। इस एनकाउंटर की जिम्मेदारी आतंकी संगठन जैश ने ली थी। इधर जम्मू कश्मीर में लगातार होते हमलों पर सियासत का खेल भी शुरू हो गया और कांग्रेस ने सरकार को घेरने की कोशिश शुरू कर दी। सोशल मीडिया साइट एक्स पर कांग्रेस ने इसे लेकर ट्वीट किया और इसमें बीते 67 दिनों में हुए आतंकी हमलों का जिक्र करते हुए बाकायदा एक लिस्ट जारी की। कांग्रेस ने लिखा कि पिछले 67 दिनों में हमारे सेना के 18 जवान शहीद हुए। कई सारी घटनाओं का इसमें जिक्र किया गया, एक एक करके तारीख दर तारीख इन सब का जिक्र करते हुए बताया गया कि कैसे हमारे जवानों को निशाना बनाया गया। हालांकि जब हमारे जो जवान हैं, सेना के जो जवान हैं, उन्होंने भी बाकायदा मुंहतोड़ जवाब आतंकवादियों को दिया और आतंकवादियों को ढेर करने का भी काम किया गया। वहीं इस मामले पर प्रियंका गांधी वाड्रा ने भी ट्वीट किया है और लिखा है कि doda में हमारी सेना के जवान के शहीद होने की खबर दुखद है। ईश्वर दिवंगत आत्मा को शांति प्रदान करें और शहीद के परिजनों को दुख सहने की शक्ति दें। उन्होंने ये भी लिखा कि हमारे स्वतंत्रता दिवस के पहले ऐसी घटना बहुत चिंता का विषय है। पूरा देश आतंकवाद के खिलाफ एकजुट होकर खड़ा है और इस मामले में केंद्र सरकार को सख्त और ठोस कदम उठाने चाहिए। भले ही इस, इस मामले में विपक्ष कहीं ना कहीं सरकार को घेरने की कोशिश में नजर आता हो, लेकिन दूसरी तरफ माना जा रहा है कि सरकार की तरफ से इस पर कोई ठोस कार्रवाई बहुत जल्द देखने को मिल सकती है। सरकार बड़ा कदम ले सकती है, क्योंकि केंद्र सरकार की तरफ से पहले यह साफ कर दिया गया है कि किसी भी सूरत में जम्मू कश्मीर में जो शांति है उसे बिगड़ने नहीं दिया जाएगा और अगर किसी ने ऐसी हिमाकत भी की तो जवाब बहुत भारी मिलेगा।